नमस्ते ऑल। तो आज हम बनाएंगे हरी मटर की राइस, जो कि एकदम पुलाव स्टाइल है, बट इसमें कोई अनियन गार्लिक नहीं है। और इसके लिए आप राइस को पहले ही बनाकर रख लें। इसे आप डब्बे में बनाएं, कुकर में बनाएं, पर बनाकर रख लें। पैन लें, उसमें ऑयल या घी ऐड कर दें। इसके बाद तड़के के लिए हम इसमें मस्टर्ड सीड्स और थोड़ी सी हींग, इसके बाद थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च और ये फ्रोज़न हरी मटर मैं ऐड कर रही हूँ। इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। धीमी आंच में ही पकाना है, बहुत तेज़ आंच नहीं रखनी है। इसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ और थोड़ी सी हल्दी ऐड करूँगी। तो इसमें देखिए कोई मसाले नहीं हैं, कोई भी प्याज नहीं है, लहसुन नहीं है। इसे आप एनी टाइम बना के खा सकते हैं। इसमें हम तीन से चार टीस्पून पानी ऐड करेंगे और इसे ढककर दो मिनट तक पकने देंगे। तो हल्दी और मिर्ची पाउडर अच्छे से पक जाए तब हम इसमें हमारे जो रेडी किए हुए राइस हैं, बासमती राइस लेंगे तो बहुत अच्छी खुशबू आएगी और एकदम पुलाव स्टाइल बनेगा। सारे चावल को ऐड कर दिया मैंने, इसमें नमक ऐड किया, इसे अच्छे से मिक्स कर दिया। मीडियम आंच में ही इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और ढक के दो मिनट तक पका लेना है। तो देखिए गर्मा गर्म मटर राइस रेडी है, जिसमें बहुत ज़्यादा कुछ हमें तामझाम नहीं करना पड़ा। टिफ़िन के लिए बहुत अच्छी है रेसिपी। साथ ही आप इसे रायता के साथ ज़रूर खाएं, वेजिटेबल रायता ज़रूर बनाएं और ऊपर से इसमें चाट मसाला या फिर इस तरीके से हल्का काला नमक स्प्रिंकल कर लें और गर्मा-गर्म परोसिए रायता के साथ। तो आई होप आपको मेरी ये मटर राइस की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching. Bye bye.